Hindu तन मन Hindu जीवन, रग रग Hindu मेरा परिचय। बीजेपी राजनीति नहीं कर रही। शहीद तो हमारे कार सेवक हुए थे, शहीद हमारे कार सेवक हुए थे, Hindu हुए थे। मुलायम सिंह यादव जी ने इन्हीं कार्य सेवकों पर बंदूक चलवाई थी, गोलियाँ चलवाई थी।
नमस्कार, मैं आयुष शर्मा और आप देख रहे हैं O News हिंदी। राम मंदिर अब बस बनकर तैयार हो चुका है। प्रधानमंत्री खुद प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में हिस्सा लेने वाले हैं। जाहिर सी बात है, जब प्रधानमंत्री जाएंगे तो विपक्ष राजनीति जरूर करेगा और राजनीति राम मंदिर पर शुरू हो गई है। इस पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्री atal bihari vajpayee जी की पौत्री अंजलि मिश्रा जी मौजूद है, उनके साथ जुड़ते हैं। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका O News हिंदी पर।
जी नमस्कार।
अब राजनीति हो रही है राम मंदिर को लेकर, आरोप लगने शुरू हो गए हैं। कह रहे हैं भाजपा जो है पॉलिटिसाइज कर रही है पूरे मुद्दे को, भाजपा ने इवेंट बना दिया है, प्रधानमंत्री जो है इलेक्शन स्टंट की तरह राम मंदिर का उपयोग कर रहे हैं।
ये इस बात का रिप्लाई मैं आपका दो शब्दों में, दो लाइनों में देती हूँ। सबसे पहली बात कि भारतीय जनता पार्टी ने इवेंट बना दिया है, तो ये एक बहुत बड़ा इवेंट है ही। राम मंदिर निर्माण का सपना जाने कितना पुराना है, जिसके लिए कितने लोगों ने अपनी जान भी गंवा दी। तो ये एक बहुत बड़ा इवेंट है और हर्षोल्लास का समय है और इसके लिए इसको मैं इवेंट मानती हूँ और ये बहुत उचित भी है।
पर जो हर्षोल्लास का समय जिसको आप बता रही हैं, वो विपक्ष के लिए शायद इतना हर्ष का, इतनी खुशी का विषय नहीं है। बहुत लोग मना कर चुके हैं, हम नहीं जाएंगे। बहुत लोग कह रहे हैं कि बीजेपी सिर्फ राजनीति कर रही है। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि बीजेपी वोट लेना चाह रही है राम मंदिर के नाम पर।
बीजेपी राजनीति नहीं कर रही, ये एक धार्मिक और सांस्कृतिक विषय है और इसकी चर्चा ही हो रही है। जब किसी भी धर्म की चर्चा होती है, किसी भी मंदिर का निर्माण होता है, तो इसमें राजनीतिकरण नहीं करना चाहिए इसका। और अगर आप बात करते हैं क्रेडिट लेने की, तो दो शब्दों में कहना चाहूँगी कि जा पर कृपा राम की होई, तापर कृपा करे सब कोई। तो अगर राम भक्तों की यही इच्छा होगी तो फिर जो अटल जी ने एक बात कही थी, आपको मैं बताना चाहूँगी कि जब कोई चीज़ हमें दे रही है तो राजनीति में लेने में क्या हर्ज है।
अखिलेश यादव का कहना है कि हमें निमंत्रण मिलेगा तो भैया जरूर जाएंगे, नहीं मिलेगा तो बाद में जाएंगे, राम तो सबके हैं, मतलब दर्शन जरूर करेंगे अखिलेश यादव जाकर।
चलिए, मैं धन्यवाद करती हूँ अखिलेश यादव जी का कि उनको ये ध्यान आ गया कि राम सबके हैं और अगर वो जाते हैं तो उनका स्वागत है। और एक ही बात कहना चाहूँगी कि अखिलेश यादव जी को ज़रूर जाना चाहिए वहाँ पर।
लेकिन उनको ये भी ध्यान होना चाहिए कि उनके स्वर्गीय पिताजी मुलायम सिंह यादव जी ने इन्हीं कार्य सेवकों पर बंदूक चलवाई थी, गोलियाँ चलवाई थी और जिसमें जाने कितने लोग शहीद हुए थे। इस बात का भी उन्हें भान रहना चाहिए।
माफी मांगनी चाहिए आपके हिसाब से उनको जाकर।
मेरे हिसाब से उन्हें रामलला के मंदिर में जाकर क्षमा याचना करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए।
हम्म, क्षमा याचना करनी हम्म, करेंगे वो।
ये उनका है कि वो क्या करते हैं और क्या नहीं करते।
हम्म, हाँ।
मैं सिर्फ ये कह सकती हूँ और उनको सलाह भी दे सकती हूँ कि वो जाएं और क्षमा याचना करें कि कई लोग शहीद हो गए कार सेवक, उनके लिए श्रद्धांजलि अर्पित करें और क्षमा याचना करें।
उनकी पार्टी के ही सांसद है शफीकुर रहमान बर्क, वो कह रहे हैं हम काला दिवस मनाएंगे उस दिन, हमारी babari maszid को शहीद कर दिया गया, ढहा दिया गया, तो मुसलमानों के दिल में एक टीस है, एक दर्द है, काला दिवस उस दिन मनाया जाएगा 22 January के दिन।
वो सबसे पहली बात मस्जिद थी ही नहीं, वो एक विवादित ढांचा था और जब भी विवादित ढांचे पर किसी और चीज़ का निर्माण होता है तो उसको समतल करना पड़ता है, तो वो समतल किया गया और उसके बाद अब ram mandir का वहाँ निर्माण हो गया।
हम्म, तो समतल किया गया, कह रहे हैं शहीद किया गया हमारी मस्जिद को। ओवैसी भी कह रहे हैं कि ऐसे तो और मस्जिद भी आप लोग तोड़ेंगे।
शहीद तो हमारे कार सेवक हुए थे, शहीद हमारे कार सेवक हुए थे, Hindu हुए थे। उसमें ढांचा वो सिर्फ एक ढांचा था जो कि गिरा दिया गया। और ओवैसी जी को इतना डर क्यों है? अगर उनका ये जो डर है वो साफ झलक रहा है। हमने तो कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी, हमारे किसी भी संगठन ने, चाहे विश्व Hindu परिषद की बात कीजिए, आप राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की बात कर लीजिए, आप देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात कर लीजिए, उन्होंने क्या कहा? ये उनका डर है ओवैसी जी का जो कि निकलकर सामने आ रहा है।
तो डर तो कहीं ना कहीं लाजमी भी तो हो सकता है, अगर क्या पता भाजपा ऐसे ही जिस प्रकार से बानवे में babari maszid को गिराया गया, क्या पता भाजपा की सरकार है, हिंदूवादी होने का आरोप लगता है और भी मस्जिद गिरा दी जाए।
आपने फिर कहा babari maszid को गिरा दिया गया, वो भी विवादित ढांचा था जो कि गिरा दिया गया। और अगर इसी तरह ज्ञानवापी की तरह होगा और आर्कियोलॉजिकली अगर हमारे Hindu धर्म के वहाँ पर मिलेंगे अवशेष तो फिर ये होगा, और उसमें मस्जिद नहीं गिराई जाएगी, उसमें ढांचे गिराए जाएंगे।
पर इसी चीज़ का तो डर है क्योंकि उनकी भी आस्था है, चाहे आप कह लीजिए ज्ञानवापी से कह लीजिए या फिर शाही ईदगाह से कह लीजिए मथुरा में, तो इस चीज़ का डर है कि जैसे ram mandir ले लिया, कहीं आप शाही ईदगाह ना ले ले, कहीं आप ज्ञानवापी भी वापस ना ले लें।
तो ये उनका डर है, ये उनका डर क्यों है ये वही बता सकते हैं। लेकिन भारत हमेशा एक धर्मनिरपेक्ष है, हम लोग सर्वधर्म समभाव का भाव रखते हैं, वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं। तो ये उनका डर है, ये उनसे पूछना पड़ेगा कि उनका डर इस तरह क्यों है,
हम्म, ज्ञानवापी में जब साइंटिफिक सर्वे की बात होती है तो Muslim पक्ष इनकार कर देता है कि हमें साइंटिफिक सर्वे नहीं चाहिए, हमें कार्बन डेटिंग नहीं चाहिए, हम नहीं जानना चाहते इतिहास में क्या।
क्यों नहीं जानना चाहते हैं? क्या वो अपने पूर्वजों के नाम नहीं जानते? क्या हम लोग त्रेता और द्वापर की बात नहीं करते? तो जब इतिहास में जो है दर्ज, वो तो आपको मानना ही पड़ेगा ना। और अगर वहाँ पर अवशेष हैं Hindu धर्म के या Hindu मंदिर के या Hindu देवी देवताओं के, तो वो उन्हें मानने पड़ेंगे।
असदुद्दीन ओवैसी कह रहे हैं मुसलमानों एक हो जाओ, सभी मुसलमानों को एक होने की ज़रूरत है। मुसलमानों की एकता की बात कर रहे हैं कि अगर अब मुसलमान नहीं हुए एक तो फिर बाकी मस्जिदें गिरा दी जाएंगी। आम मस्जिदों की मैं बात करूँ, किसी ढांचे की बात नहीं कर रहा, आम मस्जिदें भी गिरा दी जाएंगी। तो ये कहीं ना कहीं हो सकता है कि मुसलमानों के मन में एक डर हो, उनको लग रहा हो कि भाजपा हमारे खिलाफ है या भाजपा हिंदुत्व को बढ़ावा दे रही है, तो फिर कहीं हमारे बाकी धर्मस्थलों पर भी हमला ना हो जाए।
ऐसा भाजपा ने कभी नहीं किया। भारतीय जनता पार्टी हमेशा धर्मनिरपेक्षता की भावना को लेकर चलती है। सर्वधर्म, मैंने आपसे पहले भी कहा, सभी धर्मों का सम्मान करती है, अंत्योदय तक लेकर चलती है। कोई भी आप योजनाओं की बात करें तो वो अंत्योदय तक पहुंचती हैं। जो ये कहा जा रहा है कि मुस्लिम एक हो जाओ, तो मैं ये कहना जरूर चाहूँगी कि हिंदुओं अब एक हो जाओ।
आपने जैसे अभी राम मंदिर की बहुत सी खूबियां बता दी, एक बात बताइए, रोजगार का मुद्दा उठता है, आखिर राम मंदिर रोजगार देगा? हॉस्पिटल बना देते, लोगों को नौकरियां मिल जाती, स्कूल बना देते, कोई बच्चा पढ़ लेता, आईएएस आईपीएस बन जाता, राम मंदिर से क्या बनेंगे?
राम मंदिर से रोजगार क्यों नहीं मिलेगा? आप पहले की अयोध्या की बात कीजिए और आप आज की अयोध्या देखिए, वहाँ पर स्टेशन बन चुका है, ठीक है, उसके बाद होटल्स हैं, आवागमन के साधन हैं, गाड़ी हैं, और भी आप बात करना चाहें तो बहुत छोटे-मोटे से बात करेंगे तो बहुत सारे रोजगार हैं जो लोगों को उपलब्ध कराए जाएंगे।
रोजगार मिलेगा आपको लग रहा है? क्योंकि जिस प्रकार से विपक्ष ने कहा है कि मैंने एक बयान भी सुना था, किसी नेता ने बयान दिया था कि वहां से तो सिर्फ पंडित और पुजारी निकलेंगे, कौन सा आईपीएस आईपीएस कोई आईएएस बन जाए, कौन अधिकारी बन जाएगा वहां से मंदिर में जाने के बाद?
आज तक जितने मंदिर में जाते हैं तो वहाँ पंडित और पुजारी ही पूजा कराते हैं, कोई आईएएस और आईपीएस तो वहाँ नहीं पूजा कराता। तो अयोध्या को लेकर इतना बड़ा मुद्दा क्यों बना रहे हैं, मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही। उनका डर है जो कि साफ झलक रहा है कि 22 जनवरी 2024 के बाद जो एक देश में आवाज़ जाएगी, जो हमारे धर्म का सम्मान होगा, जो हिंदू धर्म को लेकर लोगों की आस्था है, आस्था का प्रतीक रहा है राम मंदिर, उसको लेकर जो एक सपना था वो साकार हो रहा है। ये वो जो सपना साकार हो रहा है उसके लिए उनका डर है, बाकी कुछ भी नहीं।
क्या भाजपा को राजनीतिक फायदा मिलेगा राम मंदिर का?
मैंने फिर आपसे कहा कि एक धार्मिक बात है, एक सांस्कृतिक बात है, और ये राम लला के राम भक्त जाने कि वो क्या फ़ायदा मिलेगा और क्या नहीं, और जा पर कृपा राम की होई ता पर कृपा सब सब करे सब कोई, तो बस वही बात है। और देखिए,
अंत में एक बार अटल जी पर आ जाते हैं। अटल जी ने कविता सुनाई थी, हिंदू तन मन हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा, बहुत वायरल होती है उनकी कविता। आज का जो यूथ है वो भी सुनना पसंद करता है। अब आप उसी परिवार से आती हैं तो जाहिर सी बात है आपसे भी हम एक बार वो कविता अपने दर्शकों के लिए ज़रूर सुनना चाहेंगे।
मैं वीर पुत्र मेरी जननी के जगती में जौहर अपार, अकबर के पुत्रों से पूछो क्या याद उन्हें मीना बाजार, क्या याद उन्हें चित्तौड़ दुर्ग में जलने वाला आग प्रखर, जब हाय सहस्त्रों माताएँ तिल तिल जलकर हो गईं अमर। यह बुझने वाली आग नहीं, रग रग में उसे समाये हूँ। यह बुझने वाली आग नहीं, रग रग में उसे समाये हूँ। यदि कभी अचानक फूट पड़े विप्लव लेकर तो कैसा विस्मय। हिंदू तन मन हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिचय।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम हमारे साथ जुड़ने के लिए। अंजलि मिश्रा जी हमारे साथ मौजूद थी। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्री atal bihari vajpayee जी के परिवार से आती है, उनकी प्रपौत्री है। कविता उन्होंने सुनाई राम मंदिर पर जिस प्रकार से राजनीति चल रही थी, तमाम राजनीतिक सवालों का बखूबी से उत्तर दिया और जो लोग राम मंदिर पर मुद्दा बनाकर लगातार हिंदू मुसलमान कर रहे थे उन लोगों को भी सीधा और सटीक जवाब देने का काम आज उन्होंने O News हिंदी पर किया है। इस पूरे मुद्दे पर आप लोगों के क्या विचार है ये आप हमें कॉमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बताएं। वीडियो जर्नलिस्ट प्रसन्नजीत झा के साथ मैं आयुष शर्मा, O News हिंदी।